जब भी कोई festival या फिर कोई शुभ काम होता है तो हमारे घरों में सबसे पहले बनने वाली मिठाई खीर होती है। नमस्कार दोस्तों, Nirmalakirasoi में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ खीर की एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिसे खाने के बाद लोग आपसे इसकी रेसिपी पूछेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर, और हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाए। तो चलिए रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। खीर बनाने के लिए यहाँ हमने आधा कप चावल लिया है। ये हमने नया चावल लिया है। दोस्तों, यह टिप्स नंबर 1 है कि अगर आप खीर नए चावल से बनाएंगी तो आपका खीर बहुत ही बढ़िया बनेगा। चावल आप अपनी पसंद के अनुसार बासमती या फिर कोई साधारण डेली यूज़ का चावल भी ले सकते हैं। अब हम इसे 2-3 बार अच्छे से साफ़ कर लेंगे। 2-3 बार धोने के बाद हम इस चावल को पानी में भिंगा करके आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि पानी में भींग करके हमारे चावल अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। आधे घंटे में चावल फूल करके अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो हम चावल को पानी से छान करके अलग रख लेते हैं। अब हमने एक कढ़ाई को गैस पर रख दिया है और उसमें थोड़ा सा घी अप्लाई कर देंगे, जिससे कि जब हम इसमें खीर बनाएंगे तो खीर इसकी पेंदी में चिपकेगा नहीं। खीर बनाने के लिए हमने 2 लीटर फुल फैट मिल्क लिया है। तो अभी हमने 1.5 लीटर के करीब दूध डाला है। बाकी का बचा हुआ दूध मैं बाद में डाल दूंगी क्योंकि कढ़ाई में पूरा दूध आ नहीं रहा था। दूध की मलाई भी हमने साथ में ही डाल दी है। तो जब तक हमारा दूध बॉईल हो रहा है तब तक हम कुछ तैयारी कर लेते हैं। तो भीगे हुए चावल को हमने एक थाली में ले लिया है और इसमें एक छोटा चम्मच घी डाल करके मैं इसे हाथों से मिक्स कर लूँगी। इससे हमारे चावलों में देसी घी अच्छे से समा जाएगा। ये है हमारा दूसरा टिप्स। और तीसरा टिप्स ये है कि हम चावल को एक कटोरी की हेल्प से अच्छे से थोड़ा दबा करके मैश कर लेंगे, जिससे हमारी अधिकतर चावल छोटे छोटे टुकड़ों में हो जाएंगे, जिससे हमारी खीर जल्दी पक जाएगी और बिल्कुल गाढ़ी रबड़ीदार खीर बनकर के तैयार होगी। आप चाहे तो खीर बनाने के लिए टुकड़ा चावल का भी यूज़ कर सकते हैं। दूध में बॉईल आने के बाद हमने चावल को दूध में डाल दिया है और इसे बीच बीच में हम चलाते रहेंगे और इसी बीच हम कुछ ड्राई फ्रूट्स को भी कट करके रेडी कर लेंगे। खीर को हम मीडियम फ्लेम पे ही पकने देंगे। यहाँ पे हमने अपनी पसंद के अनुसार काजू, बादाम, पिस्ता, नारियल और चिरौंजी ली है।
चिरौंजी हो तो खीर में ज़रूर से डालिएगा, इसका स्वाद खीर में बहुत ही अच्छा लगता है। बीच बीच में हम खीर को चलाते भी रहेंगे और कढ़ाई के किनारे किनारे जो मलाई चिपक जा रही है उसको भी हम छुड़ाते हुए दूध में मिक्स करते जाएंगे। इससे ही हमारी खीर में रबड़ी वाले लच्छे बनेंगे। और अब हमने इसमें केसर डाल दिया है। केसर हमारे खीर को एक अट्रैक्टिव कलर देगा। अभी हम कलछी से ये खीर गिरा रहे हैं तो आप देख रहे होंगे चावल और दूध एक साथ मिक्स होकर गिर रहे हैं, यानी कि हमारा चावल अच्छे से पक चुका है लेकिन खीर अभी तैयार नहीं हुआ है। तो अब हम इसमें चीनी मिला देंगे। ध्यान रहे कि चीनी आपको चावल पकने के बाद ही डालना है। अगर चीनी पहले ही डाल दिया तो चावल जल्दी नहीं पकेंगे। तो यहाँ पर हमने आधा कप चीनी लिया है, तो जिसमें से आधा चीनी हम डालेंगे और आधा चीनी बचा लेंगे। इसका प्रयोग हम बाद में करेंगे। अभी हमारा दूध थोड़ा गाढ़ा हो गया है तो गैस फ्लेम हम सिम कर देंगे, नहीं तो खीर हमारी पेंदी से चिपक जाएगी। तो अभी हमने ड्राई फ्रूट्स को कट कर लिया है, 3-4 इलायची को बारीक कूट लिया है। खीर को भी कंटिन्यू चलाते जा रहे हैं और साथ में किनारे की मलाई भी स्क्रैप करते हुए छुड़ाकर दूध में मिक्स करते जाएंगे। खीर में दूध और चावल एक साथ हो जाए इसके लिए मैं आपको एक टिप्स बताना चाहूँगी कि आप लैडल को इस तरह से बिल्कुल प्रेस करते हुए चलाएं, जिससे कि चावल अच्छे से मैश हो जाएंगे और हमारा खीर बिल्कुल गाढ़ी रबड़ीदार बन करके तैयार होगी। और अब हम एक पैन में 1 चम्मच देसी घी डाल करके ड्राई फ्रूट्स को धीमी आंच पर भूनेंगे। ड्राई फ्रूट्स को बिल्कुल धीमी आंच पर ही भूनना है, नहीं तो ये ज़्यादा डार्क हो जाएंगे और स्वाद भी बिगड़ जाएगा। सबसे पहले हमने नारियल, काजू, बादाम डाल करके भून लिया है और फिर गैस फ्लेम बंद करके केवल पैन की गर्माहट से चिरौंजी और पिस्ते को भून लिया है। और अब हम इसे निकाल लेते हैं और बचे हुए घी में हम थोड़े से मुट्ठी भर मखाने भून लेते हैं। और अब हम उसी पैन में जो चीनी हमने थोड़ा सा बचा करके रखा था उसे फैलाते हुए डाल लेते हैं और 2 चम्मच पानी डाल लेते हैं। गैस फ्लेम धीमा ही रहेगा और इसे मेल्ट होने देते हैं। थोड़ी ही देर में इसका कलर हल्का सा डार्क हो जाएगा तो गैस फ्लेम बंद करके हम इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करेंगे। इसके बाद गैस ऑन करेंगे और धीमी आंच पर इसे चलाते हुए पानी के साथ मिक्स कर लेंगे। चीनी को कैरेमलाइज करते समय ध्यान रखना है कि गैस फ्लेम धीमा रखना है और इसमें धुआं ना आने पाए, नहीं तो खीर का स्वाद कड़वा हो जाएगा। अब हम इसे खीर में डाल करके चलाते हुए मिक्स कर देंगे। अगर आप चीनी को कैरेमलाइज करके नहीं डालना चाहते तो जब मैंने खीर में चीनी मिलाया था उसी समय आप पूरा चीनी एक साथ खीर में डाल दें। तो कैरेमलाइज शुगर डालने के बाद हम खीर को अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देते हैं। और अब हम भुने हुए ड्राई फ्रूट्स को भी इसमें डाल देते हैं। थोड़ा सा हमने बचा लिया है सर्व करते समय गार्निश करने के लिए। और इलायची पाउडर को भी डाल देते हैं। अगर आपको इलायची का स्वाद ना पसंद हो तो आप गुलाब जल या केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं। तो आपने देखा ना दोस्तों, एकदम रबड़ी सी गाढ़ी लच्छेदार बहुत ही स्वादिष्ट खीर बन करके तैयार है। उम्मीद है आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर से करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिएगा। और मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबा लें ताकि मेरे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो चलिए फिर मिलती हूँ अगली रेसिपी में। Thanks for watching, bye bye.